नमस्कार मनिक्ल कुमार पंजाब के इसली लाइब में आप सभी का स्वागत है भारत की सियासत के लिए बहुत बड़ा दिन है आपने जरूर सुना होगा कि बच्चों के यानि 10th और 12th के बच्चों के बोर्ड होते हैं और बोर्ड से पहले प्रीबोर्ड होते हैं सरकार के ल प्रदानमंत्री मोधी आज संसत से पहले बोल चुके हैं कि हम बहुत बड़े बिल आने चाहते हैं ऐसा कुछ करना चाहते हैं वैसा करना चाहते हैं हालांकि उन्होंने चुनाव पर कुछ नहीं बोला ना कि उन्होंके परिणामों पर बोला बीजेपी की कोवर ग्रुप की बैठक भी है, उसमें शायद यह देखेंगे कि अब तीन राज्यों में जो सत्ता हाल से गई है वो कैसे करेंगे, लेकिन अब जो मूल परिणाम करने में कामियाव हो 않고 मेरे सायोगी है, ये अश खोरानयमा उनसे बात करूँगा, जी एश क्या अपडेट्स हैं जी अभी यह है कि मतलब तीनो राज्य मध्यप्रदेश, 36 गड़ राजस्तान में कॉंग्रेस आगे चल रही है बीजेपी को मात दे कर जिस मत्यमा यानिकी कुल मिला कर बात कहें कि बहुमत का आकड़ा कॉंग्रेस ने पार कर लिया है जी बिल्कुल रुजान एक्जेट पॉल भी यही कह रहे थे और शुरुबाती रुजान भी कुछ ऐसे ही आये हैं यूं कह सकते हैं कि एक्जेट पॉल बिल्कुल एक्जेक्ट पॉल में तब्दिल हो चुके हैं यह बिल्कुल कह सकते हैं बिल्कुल सटीक थो जी लेकर में इससे पहले भी कई मंत्रि ने ब्लब के मंत्रियों कि एकजप पॉल इस बार क्या होता है। यह बिलकुल सपश्च सिती रहने वाली यह बिलकुल सटीक है इन तीर राजों को छोड़के अब हम तेलंगाना का थोड़ा हाल सुनाते हैं थोड़े देर पहले जो और वेसी के भाईयक बुतरीन ओवेसी जी चुके हैं जी बिलकुल यह कौफी बड़ी बात है वैसे बड़ा कारण था कि जो केसियार हैं उनको जितवाने वाले उनकी बहु भाष्य जो जो वो थी भाष्या थी उनकी संस्क्रित ही थी उनको अज़ादी दिलाने वाले उनको मुतला करने वाले केसियार ही थे इसलिए उनको यह विश्वास था कि आम चुनाव इससे पहले हम करके दुबारा भी चुनाव कराएं तो KCR की ही यहां पर सरकार बनने वाली है यह बिलकुल तै था और इनको यह बिलकुल मुतमाइन थे आश्वस्त थे इस बात को लेकर इस बीच में मध्यपरदेश से एक ख़बर मारे पास आई थी कि जो तेरा दित्यसिंदिया वहां के प कुल आप कुछ वह बताएं दर्शकों के बारे जी देखिए जो गोवा में जो जो गोवा में जो सरकार बनी थी हाला कि बीजेपी को पूरा बहुमत नहीं था लेकिन बाद में उन्होंने गटबंदन कर लिया था और उन्हों राज्यपाल के पास अपना प्रस्ताव रख था कि हम पहले सरकार बनाना चाहते हैं कहने का मतलब भी कॉंग्रेस अब ठोकर खाके सीख चुकी है कि बिल्कुल मौका पतिया है बिल्कुल यह तासीर देखने को मिल रही है कि बीजेपी का सुपड़ा साफ होने वाला ही बल्कि भाहुमत से नहीं आने वाली है लेकिन कॉ प्रवाण देदिया है अपने आपको खुद दावेदार पेश कर रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी से बहुत बड़ा कारण भी आपने बिल्कुल सही कहा कि मतलब प्यम उमीदवार है लेकिन यह बात तब साफ हो पाएगी क्योंकि अभी तो शुरवाति रुजान जो है जो प विकार राहूल गांधी को करेगा यह नहीं करेगा प्यम मोधी के तौर पर यह बहुत बड़ी बात आपने बहुत अच्छी बात जिया यह और कलमा अगडवंदन की बैठक भी हुई है जिनमें काफी बड़े बड़े नेता जो भी देश के हमारे बड़े विपक्षी नेत है यह तो चलिए विरुदाभास की बात है तो कि विरनेता कोई होता है या नहीं होता है लेकिन अब देखते हैं क्या होता है 2019 के लिए माहगडबंदन बहुत बड़ी बात है लेकिन अब दर्शे को कौन थोड़ा गनित समझा देते हैं कि राजस्थान, चत्तिसगड़, वहाँ पर रमन सिंग की सरकार है तीसरा चोथा कारेकाल के लिए वो प्रवेश कर रहे थे लेकिन अभी चुनाव चल रहा है जिसके बाद सित्य और साफ हो जाएगी वहाँ पर आपको बता दे कि 90 सीटे हैं और बात करें मध्यप्रदेश की मध्यप्रदेश में 230 सीटे हैं जिसको लेकर अब काटे की टकर वहाँ पर देखा जारा है मुकाबला चल रहा है वहाँ पर भी शिवरासिंग चोहान की सरकार है और बात करें तेलंगारा की वहाँ पर दूसरा कारेकाल प्रवेश होने वाला था लेकिन उन्हें विदान सबाब भंग कर दी जिसके बात जरूर इस बात को कॉंग्रेस के लिए दुख भरी बात है क्योंकि कॉंग्रेस का वहां से सुपड़ा साफ होता हुआ साफ दोर पर दिख रहा है क्योंकि वहां पर MNF की सरकार बंती हुई दिख रही है वो तो अपने दफ्तरों में मिठाई भी बाट रहे थे MNF की बात होगी इतिलंगाना की हमने बात कर ली है अब बात करते हैं सबसे महतोपूर्ण राजे राजेस्थान की तो क्या लगता है रजबारों के गड़ में वापस सिंधिया राजे जी आएंगी या नहीं आएंगी सोबा से मन्दिर में बैठी हुई है ने जब खबर आ रही थी लेकिन जब शुरुवाती रुजान आ रहे थे कि कॉंग्रेस के पक्ष में सब कुछ अनुकूल हो रहा था तो वहां पर जो वसंदर राज्य थी मंदिर से निकल कर उन्होंने समवादाताओं को कुछ बिना ज तिति में आने वाले सत्ता में परीवर्तन होने वाला है एक बात इसमें और चाहूंगा निखिल इसमें आपको बतलादू की जो राजस्तान की जो जमी है वहां पर इस बात की एतिहासी गवाही है कि वहां पर सरकार पांस से ज्यादा साल टिकते नहीं है हिमाचल बहुत वियाईपी है जिनमें गुलाब चंद काटारिया की सीट है सरदारपुरा सीट है जिन पर अशोग गहलोथ है जालर पाटन सबसे महतुपूर से जहां से वसंदर राजे लड़ रही है सिर्फ राजस्तान की नहीं पूरी दिल्ली की नजर या यू कहें पूरे देश की नजर उस समय वहाँ पर है देखे लेकिन अगर हम बात कर रहे है राजस्तान की तो कॉंग्रेस में सबसे बड़ा विरुदाबास यह है कि कॉंग्रेस ने अभी तक किसी भी राजे में अपना सीएम कैंडिडेट गोशित नहीं किया है मैं इस बात में यह कहना चाहूंगा ह हम रूजगार स्रिजन करेंगे तो कहीं सारे महतुपून चीजे हैं जो राहूल गांधी जिसका लुथ फुटा रहे हैं लेकिन बीजेपी वहाँ पर सुपड़ा साफ होता वा साफ तोर पर दिख रहा है अब आपने घोशना पत्र की बात की है तो घोशना पत्र में कि वह माता को थोड़ा ज्यादा याद कर रहे थे MP की बात कर रहा हूं मैं यह कि वह माता के लिए पंचायतों में अलग-अलग गोशालाएं बनाएंगे घोशना पत्र से रिलेटेड क्या करेंगे आप किसानों को क्या हर कोई किसानों को कुछ ना कुछ देना ही चाहता है बसंदरा राजे पहले कहते थी हमारे पास फंड नहीं है अशोक गैलोट सब बेच कर चले गए लेकिन अब वो कह रहे है कि हम 5000 महीना देंगे 3000 महीना देंगे इसके अंदर मकबूलियत है वह साफ दोर पर पर देख रहा है लेकिन नाराज के से हैं वह विधायकों ऑھा पर जो साठ विदायक है उनके विकासखारी से उनकी निती से उनकी अक्लाज से वहां कि जो मतदाता हैं उनसे परिशान हैं उनसे कुल्फत महसूस कर रहे हैं तो यह सबसे बड़ा महतवपून कारण है हलाकि गोश्टना पतर है आप जो मर्जे दीजे लेकिन इसमें भी कोई दोराएन यह कि शिवराज एक लोग परी चहरा हैं मध्यप्रदेश का और लोग आज भ हम पत्रकार हैं हम बायज हैं बायज तो नहीं हैं लेकिन हम किसी बी ओर जा नहीं सकते फिर भी एक एक राज्या से शुरू करूंगा आपको क्या लगता है उनमें मुख्यमंत्री कांडिडेट कौन हो सकता है राजस्थान राजस्थान में मैं जहां तक अपने विवेक से अपने पूरी मनोवरिती से मैं सोच कर बतलाओं तो आपको वहां पर अशोग गहलोत दुबारा से वहां पर वापसी कर सकते हैं मुख्यमंत्री के तौर पर चलिए यहां तो हम दोनों के बीच में थोड़ा विरोधावास है मैं सचिन पाइलेट के बारे में सोच रहा था लेकिन आपको इसमें बात बताना चाहता हूं सचिन पाइलेट इसलिए नहीं रहेंगे क्योंकि एक वहां पर भले ही वो उनके हाथ में कमान थी बागदोर है वो अध्यक राजिस्तान के लेकिन जो आशोग गहलोत हैं वहां पर एक लोग प्रिये चहरा हैं सचिन ये भी है कि अशोग गहलोत पहले मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं उनको तजुर्बा है इस चीज का हाला कि सचिन पाइलेट नहीं रहे ये बात है सबसे महतुपून लेकिन कॉंग्रेस हमेशा बात करती है युवा भारत युवा शक्ति की है क्या राहुल गांदी सचिन पाइलेट काफी उनके करीबी हैं मंच पर काफी साथ देखे हैं देखते हैं शाम को पता चलेगा हम दोनों में से कौन जीतता है वह जीतेंगे हम यहां जीतेंगे मध्यप्रदेश में जहां तक लग रहा है कि जोती रादित्य सिंध्या को लेकर पक्ष जो है जो पलड़ा है वह बहुत ज्यादा भार ही दिख रहा है अच्छाए यहाँ आप यूवाशक्ती के साथ है बल्कुल देखे इसमें यूवा शकती इसमें कोई इसमें महत्यपून वो चीज नहीं रखती है तो इसमें सबसे हैं चेहरे रखते हैं की जनत्ता वहां कि मतदाता क्या पसंद मंतरी का चहरकून होगा लेकिन देखा जा रहा है कि कमलनात और जोती रादिते सिंधिया में से जोती रादिते सिंधिया ज्यादा प्रभाव डालते हैं बीच में काफी बाते हुई हैं कि जोती रादिते सिंधिया में थोड़ा सा एहम है थोड़ा मैं है एहंकार है और फिर इस बात से मैं आपके सहमत भी हूँ, क्योंकि जो कॉंग्रेस की जितनी रैलिया हुई है मध्यपरदेश में, उनमें शिवराद सिंग चोहान, माफी चाहता हूँ, शिवराद सिंग चोहान तो नहीं, दिगविजय सिंग बिलकुल ही अलग रहे हैं, कमलनात का अला की पोस्ट इस गड़की, देखे, 36 गड़ में साफ तोर पर मुख्य मंत्री के तोर पर अभी फिलाल कोई बीचारा सपश नहीं है, लेकिन बीजय बीक तरफ से जरू सपश है कि रमन सिंग, वहाँ पर चोथा सत्ता का शीखर बिठाने के लिए वहाँ पर दुबारा से चुनाव पूछा, अपने बात करें, 36 गड़ की, उसमें जो साफ तोर पर है, अजीत जोगी और बीएसपी का घटबंदन है, लेकिन जो बीएसपी का जो जुकाव रहता है, अगर ऐसी स्थिती पैदा होती है, को कॉंग्रेस के साथ, बीएसपी जरूर जाना चाहेगी, और अजीत जोगी का डबंदन जरूर जाना चाहिए, जिस करके वो बहुमत में आ सकते हैं, यह बहुत ज़्यादा स्थिती जो बन रही हो, देखे, 36 गड़ काफी ज़्यादा नकसल प्रभावे शेत्र है, अब 15 साल तक सरकार रही है, रमान सिंग जी की, अब फिलहाल, हम क्या कारण सरकार याने बीजेपी के सरकार गिर रही है, देखे, इसके बीचे कोई कारण नहीं हो सकता, मैं जहां तक समझता हूँ, वहां की 15 साल आना, मैंने अध्यन क्या है, इस बात को लेकर साफ तोर पे, और यही बतलाता है, जो भी, मैं किवल तत्थों के रिसाब से बात करता वहां पर यह चाहते है कि आप सत्ता का परिवर्तन हो जाना चाहिए, आप उबने वाली बात भीस, बिल्कुल बिल्कुल मैं यह शब्द आ रहा था मेरे अंदर से, बस अब यह अश भाई निकाल दिया, कि वह सत्ता से उप चुके हैं, ऐसा होता है कि हम भी कुछ कपड़े यह कोई भी जीन सम पहन लेते हैं, काफी टाइम हो जाता है, अरे नहीं अब तो नहीं, अब काफी उप चुके हैं, अब बात करते हैं, तेलंगाना की, बिल्कुल साफ तोर पर सपस्च है, क्योंकि मैंने आपको इससे पहले भी एक कारण बताया था, ठोस और सबसे कारण यही है, क्योंकि उन्होंने वहां के लोगों को वहां की बहु भाशे, जो वहां की जो संख्या है, भाशा जादा बोलने वाली, जो बहुमत है वहां पर बोलने वाला राजभाशा का, जो वहां पर है, वो वही है कि उनको अजादी दिलाने वाले केसियार ही थे, इस कि अब यह शुरुवादी रुजान में सब आगे चल रहे हैं पूर्ड मुहमत के साथ राजस्तान में सरकार बनेगी यह तैय हो चुका है अब यह सब बनाने वाली है बिल्गुल वह साफ नहीं है लेकिन आपने कहा तक यह शुक गैलाउद मैंने कहा तक सेचिन पाई ले तक परत बिल्कुत साफ हो जाएगी इस पास हो जाएगी कौन बनता है हाला कि हम उस पर बात कर रहे थे इस पे पहले वाल चर्चे पे कि हम किस राज्यों को लेकर यहां पर किस की सत्ता आने वाली है कून चहरा होगा तैय हो गया कि के सियार आएंगे ठीक है अब आते हैं मिज कारी नहीं उसके बारे में थोड़ा गणित भी समझा देते हैं जी देखिए मिजोरम में जो सीटे हैं वो 40 सीटे हैं उसके पीछे हलां की बहुत बड़ा कारण रहा था 2003 में अटल भी हरिवाजपेजी की सरकार में बहुत बड़ा संशोधन हुआ था चो अतरवाज इसके मिजोरम में 40 सीटे ही रहेंगी मतलब जितने भी चोटे राजे हैं हाला कि उनमें 10 12 सीटे रहेंगे लेकिन ऐसे चोटे चोटे राजे हैं जिसमें 12 12 सीटे ना रहें लेकिन मिजोरम जैसे चोटे राजों में गोवा में ऐसे जो मतलब चोटे राजे हैं वहापर 40 सीटे मतल पर सामने आने वाला है लेकिन ये बात बिलकुल स्वश्य कि MNF बिलकुल जीतने वाली है, बहुमत में आने वाली है, साफ तोर पर दिख भी रहा है, बिलकुल मिजो नैशनल फ्रेंट वहां बहुमत में आएगी, वहां सरकार बनाएगी, अब फिलहाल जो शुरुबाती राज्यो में सत्ता बना रही है तिलनगाना में केसी यार ही सत्ता बनाएंगे और उसके बाद मिजो नैशनल फ्रेंट वो मिजोरम में सत्ता बनाएगी इसी पलपल की अपडेट के लिए पंजाब केसरी लाइव के साथ जुड़े रही है